Hi, this is Prabhat Ranjan और आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे होंगे कि भैया क्या JEE Mains 2023 में 75% जो बोर्ड वाला क्राइटेरिया था, जो हमें बोर्ड्स में नेसेसरी थे 75% नंबर लाने, क्या वो JEE Mains 2023 के लिए भी एप्लीकेबल है या नहीं? तो इस सवाल को हम थोड़ा सा और इलेबोरेट करते हुए बात कर रहे होंगे कि देखो इस साल JEE Mains 2023 में थ्री डिफरेंट ईयर्स के बच्चे बैठ रहे होंगे। फर्स्ट जिनका बोर्ड ईयर 2023 रहेगा, यानी कि जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट है। सेकंड जिनका बोर्ड ईयर 2022 था, यानी कि जिनका फर्स्ट ड्रॉप ईयर है ये। सेकंड जिनका बोर्ड ईयर 2021 था, यानी कि उनका ये सेकंड ड्रॉप ईयर है। तो तीनों बच्चों के लिए कंडीशंस अलग होंगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं जिनका ये फर्स्ट ईयर है JEE Mains 2023, क्या उनके लिए 75% एप्लीकेबल होगा या नहीं? तो जिनका ये फर्स्ट अपीयरिंग ईयर है उनके लिए थोड़ा सा डिलेमा है, लेकिन जिनका बोर्ड ईयर 2021 था, 2022 था, उनके लिए श्योरिटी के साथ आंसर बताऊंगा कि उनके लिए क्या है। लेकिन जिनका अभी फर्स्ट ईयर है, अपीयरिंग हो 2023 तुम्हारा बोर्ड ईयर है, उनके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन है, अभी क्लियर नहीं है कि तुम्हारा 75% क्राइटेरिया रखा जाएगा या हटाया जाएगा। लेकिन जिस प्रकार के सिचुएशंस बन रहे हैं, 80 टू 90% चांसेज है कि तुम्हारा 75% क्राइटेरिया वापस से आएगा। रिमाइंडिंग you किसके लिए? जिनका ये फर्स्ट ईयर है, जिनका 2023 बोर्ड ईयर है, 80 टू 90% चांसेज है कि 75% क्राइटेरिया वापस आएगा। एनटीए जल्द ही जब एग्जाम डेट रिलीज करेगा उसी समय ये बताता है कि तुम्हारे लिए ये 75% क्राइटेरिया इस साल रहेगा या नहीं रहेगा। तो एग्जाम डेट का इंतजार कर ही रहे हो, तो जो भी 2023 वाले बच्चे हो जिनका बोर्ड ईयर 2023 है, थोड़ा सा वेट कर लो, तुम्हें पता चल जाएगा तुम्हारे लिए 75% क्राइटेरिया रहेगा या नहीं रहेगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं जिनका बोर्ड ईयर 2021 था या 2022 था, यानी कि तुम इस साल 2023 में एक dropper हो, तो तुम्हारे लिए श्योर शॉट आंसर है कि तुम्हारा 75% क्राइटेरिया नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात कर लेते हैं। सबसे पहले तुम मुझे यह बताओ कि तुम्हारा 75% क्राइटेरिया 2021 या 2022 में क्यों नहीं था? क्योंकि यार तुम्हारा बोर्ड ईयर जो था वो कोरोना पीड़ित हो तुम, तुम्हारा बोर्ड्स कोरोना के दौरान लिया गया है, यानी कि बोर्ड्स जिस हिसाब से होने चाहिए थे उस हिसाब से नहीं हुए हैं, जिस हिसाब से पेपर का इवैल्यूएशन होना था उस हिसाब से पेपर का इवैल्यूएशन नहीं हुआ है। तो जिस नंबर के हकदार तुम थे वो नंबर तुम्हें नहीं मिला है। तो यही देखते हुए एनटीए ने अनाउंस किया था कि बच्चों को सही तरीके से बोर्ड में नंबर नहीं मिले हैं तो 75% क्राइटेरिया नहीं रखा जाएगा 2021 और 2022 में। तो तुम मुझे एक बात बताओ, बोर्ड में तुम्हें सही तरीके से नंबर नहीं मिले थे, यही क्राइटेरिया था ना तुम्हारा उस समय 75% क्राइटेरिया हटाने का। तो अभी तुम्हारे बोर्ड के नंबर बदल थोड़ी गए हैं, तुम्हारा बोर्ड तो उसी समय हुआ था, वही नंबर लेकर के अभी भी बैठे हो। तो समझो तुम्हारे लिए बोर्ड वाला सारा सिचुएशन तो वही है, वही नंबर लेकर के बैठे हुए हो। तो जब वही तुम उसी तरीके से पीड़ित हो जिस समय से 2021 या 2022 में थे, तो बोर्ड को लेकर के तो अभी भी 2023 में उसी कारण उसी हिसाब से पीड़ित हो। तो श्योर शॉट है कि जिनका 2021 या 2022 था बोर्ड ईयर, यानी कि जो अभी dropper है 2023 के लिए, उनका 75% क्राइटेरिया नहीं रहेगा, तो यार तुम खुश हो जाओ। लेकिन जिनका भी 2023 है तो वो थोड़े से कंफ्यूजन में रहेंगे, जब तक तुम्हारा एनटीए ऑफिशियल नोटिस कुछ रिलीज नहीं करता तब तक थोड़ा सा तुम्हें इंतजार करना पड़ेगा। तो अगर अभी भी मन में कुछ शंका या डाउट है तो यार हर संडे मैं यूट्यूब पर 2 बजे लाइव आता हूं, आओ मेरे यूट्यूब के लाइव सेशन में और free of cost IIT JEE से लेकर के क्लास ट्वेल्थ के गाइडेंस पाओ। वापस से रिमाइंडिंग यू कब कब होता है, हर संडे दोपहर 2 बजे यूट्यूब पर लाइव आता हूं और IIT JEE से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक लाइव सेशन में लाइव चैट में डाउट्स पूछो ना यार, और फ्री ऑफ कॉस्ट गाइडेंस ले जाओ, बांट रहा है, क्यों इस अपॉर्चुनिटी को मिस करना फिर। अब बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि भैया मुझे इन सेशंस के बारे में पता कैसे चलेगा, मतलब गलती से अगर छूट गया सेशंस तो, तो अगर सेशन मिस नहीं करना चाहते तो नीचे सब्सक्राइब बटन को दबा करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर लो ताकि एक भी सेशन मिस ना हो। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, और अगर कुछ दिल की बातें कुछ मन की बातें लिख करके बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन तुम्हारे लिए ही तो है। So thank you for watching this video. Goodbye, have a nice day. Wish you all the best for your future. Enjoy your journey.